नमस्कार साथियों, इस वीडियो में मैं आपको भैया दूज की पूजा कैसे की जाए, कैसे तिलक किया जाए, थाली में क्या-क्या सामान रखना, क्या-क्या सामग्री रखना अति आवश्यक है तथा भैया दूज क्यों मनाई जाती है, कैसे प्रारंभ हुई और इसकी कहानी, इसके बारे में पूरे विस्तार के साथ बताने जा रही हूँ। आइए सबसे पहले देखें कि इसकी पूजा हमको कैसे करनी है। देखो, भैया दूज की जो पूजा है वो दिवाली के बाद जो दूज आती है दो दिन बाद, उस दिन की जाती है। सुबह स्नान करके इस दिन यम, चित्रगुप्त और यमुना की पूजा करनी चाहिए। पूजा की थाली, जिसके बिना भाई दूज भाई दूज की जो थाली है वो अधूरी मानी जाती है। क्या क्या होना चाहिए उसमें? सिंदूर हो, फूल हो, चावल के दाने हो, सुपारी हो, पान का एक पत्ता होना चाहिए, चांदी का एक सिक्का रखिए, नारियल रखिए, सूखा गोला, फूलमाला रखिए, मिठाई रखिए, कलावा, दूध, घास जिसे कहते हैं, केला का फल, मतलब कोई भी फल हो पर केला के फल को प्राथमिकता दें, और रूमाल जरूर रखें। भाई के मतलब कपड़े होने चाहिए, तो आप उसके प्रतीक के रूप में एक रूमाल भी रख सकते हैं। और पूजा करने के बाद हम भाई दूज की कहानी सुनेंगे। कहानी जो भाई दूज की कहानी है वो आपको वीडियो के अंत में मिल जाएगी। कहानी सुनते समय आपको रुई से भाई के नाम के पांच कंगन बनाने हैं, इस टाइप के, इस टाइप के पांच कंगन बनाने हैं, है ना, रुई से। और देखिए इसमें ध्यान रहे कि जब रुई के आप ये जो कंगन बनाएं तो इसमें बीच में रुई का कोई भी तार टूटे नहीं, वो चारों तरफ से इस तरीके से जुड़ा हुआ होना चाहिए और रोरी से इस तरीके से इसमें पैच बना दिया जाए, है ना। कहानी सुनने के पश्चात भाई के दुश्मनों को सांकेतिक रूप से मूसल से कूटने की प्रथा भी है और इस प्रथा को भी आप जरूर करें, जिसमें हम भाई के दुश्मनों का के नाश की और उनको सद्बुद्धि देने की प्रार्थना भगवान से करते हैं। भाई का जब हम तिलक करेंगे पूजा करने के बाद, तो तिलक के समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना है वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। यथासंभव भाई दूज पर भाई बहन भाई के तिलक के बाद ही खाना ग्रहण करें, उसके पहले ना रहें, दोनों व्रती रहें ना। इस दिन बहनें शुभ मुहूर्त का ध्यान रखें। विशेषकर इस बात का तो आपको ध्यान रखना ही रखना है कि राहु काल में आप अपने भाई को तिलक नहीं करें, उससे बचें। तिलक करने से पहले आटे से चौक पूर लें, जैसे रंगोली होती है ना वैसे चौक पूर लें और उसके ऊपर एक चौकी रखें, चौकी पर आसन बिछाएं और उस पर अपने भाई को बिठाकर और रोली और अक्षत से उनका टीका कर दें। अक्षत रखते, अक्षत मानी चावल, चावल रखते समय इस बात का विशेष ध्यान रखें कि कोई भी चावल टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। अक्षत का अर्थ ही क्या होता है? जो अधूरा ना हो, जो टूटा ना हो, जो क्षत ना हो, जो जिसकी क्षति ना हुई हो। इसलिए तिलक करने के बाद जो साबुत चावल है वो जरूर तिलक पे लगाएं। इसके बाद भाई को कलावा बांधें, भाई को मिठाई खिलाएं, फूल माला पहनाएं और भाई को तिलक करने के बाद उसकी आरती अवश्य उतारें और दोनों तरफ जल करके और उसकी नज़र भी उतार दें। आरती करने के बाद भाई को सूखा नारियल देना बहुत शुभ माना जाता है। ऐसा करने के बाद यम देवता से प्रार्थना करें कि आपके भाई को लंबी उम्र दें, गंगा पूजे यमुना को, यमी पूजे यमराज को, सुभद्रा पूजे कृष्ण को और गंगा यमुना नीर बहे मेरे भाइयों की आयु बढ़े। ऐसे कह के आप एक प्रार्थना कर सकते हैं। मैं दोबारा बोल दूँ आपको, गंगा पूजे यमुना को, यमी पूजे यमराज को, सुभद्रा पूजे कृष्ण को और गंगा यमुना नीर बहे मेरे भाई की आयु बढ़े। तिलक करते समय काले रंग का वस्त्र कतई ना पहने। इस दिन आपस में कोई लड़ाई झगड़ा या बैर भावना मन में रखें भी ना। और भाई से मिले कोई भी जो उपहार आपको मिले उसका अनादर बिल्कुल भी ना करें। चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि भाई दूज मनाते क्यों हैं। शास्त्रों के अनुसार भगवान सूर्य नारायण और संज्ञा की दो संतानें थी। एक का नाम यमराज था और दूसरे का नाम यमुना था। मगर एक समय ऐसा आया जब संज्ञा सूर्य के ताप को सहन नहीं कर पाई, उसके तेज को सहन नहीं कर पाई, तो वो अपनी प्रतिमूर्ति अपने उसकी छाया बनाई और छाया को अपने यमराज पुत्र यमराज को और पुत्री जो यमुना है उसे सौंप कर वो कहते हैं उत्तरी ध्रुव में जाकर रहने लगी। और वो जो छाया है, जो संज्ञा की छाया है, वो अब सूर्य नारायण की पत्नी के रूप में रहने लगी। उनसे भी उनके दो बच्चे पैदा हुए, जिसका नाम एक का शनिदेव और एक ताप्ती नदी है। जो ताप्ती नदी और यमरा क्या कहते हैं, शनिदेव की पूजा के बाद छाया का जो व्यवहार है वो यमुना और यमराज के प्रति बदल जाता है, उसमें अंतर आ जाता है। इससे व्यथित होकर यम अपनी एक अलग से नगर बसा लेते हैं जिसे यमपुरी कहते हैं। वहीं यमुना अपने भाई के साथ रहती है, लेकिन यमुना जब यमपुरी में अपने भाई यम को, पापियों को दंड देते हुए देखती है तो बहुत दुखी हो जाती है, इसलिए वो वहाँ से चली जाती है और गोलोक में निवास करने लगती है। लेकिन यम और यमदूत, जो यम और जो यमुना है, वो दोनों भाई बहनों में बहुत स्नेह होता है, बहुत प्रेम होता है। तो यमराज अपनी बहन यमुना से बहुत प्रेम करते हैं और यमुना अपने भाई यमराज से बहुत प्रेम करती है। लेकिन काम की व्यस्तता के चलते जो यमराज होते हैं वो अपनी बहन से मिलने नहीं जा पाते। कार्तिक शुक्ल पक्ष द्वितीया के दिन ऐसा माना जाता है कि यमुना ने अपने भाई यमराज को भोजन के लिए निमंत्रित किया और उन्हें अपने घर आने के लिए वचनबद्ध कर लिया। ऐसे ही यमराज ने भी सोचा कि मैं तो प्राणों को हरने वाला देवता हूँ और मुझे तो कोई भी अपने घर बुलाना ही नहीं चाहता, और ऐसे में मेरी बहन इतनी सद्भावना के साथ मुझे बुला रही है तो ये मेरा धर्म है कि मैं उसके घर जाऊँ। तो वो यमराज ये जो दिवाली के दिन जो द्वितीया आती है, कार्तिक शुक्ल पक्ष की द्वितीया, उस दिन यमराज अपनी बहन के घर जाते हैं। और यमराज अपने भाई, मतलब जो उनका भाई है यमुना का, उसको अपने घर आते देखकर यमुना की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता। यमुना ने स्नान करने के बाद पूजन किया और स्वादिष्ट व्यंजन बनाकर यमराज को भोजन कराया और स्वागत स्वरूप उनके तिलक लगाया। यमुना द्वारा किए गए इस आतिथ्य से यमराज इतने प्रसन्न हुए कि उन्होंने अपने बहन को वर मांगने के लिए कहा कि यमुना तुम मुझसे कोई वर मांगो। तो यमुना कहती है कि मेरी तो एक ही इच्छा है कि आप प्रतिवर्ष इसी दिन मेरे घर आया करें और मेरी तरह जो भी बहन इस दिन अपने भाई को इस तरीके से आदर सत्कार करके उसको टीका करे, उसे अकाल मृत्यु का भय ना रहे, उसे आपका भय ना रहे, ये मेरा आ, मेरी आपसे निवेदन है। तो ये जो यमराज हैं वो तथास्तु कहते हैं और यमुना यमुना को अमूल्य वस्त्राभूषण भेंट करके और यमलोक की ओर प्रस्थान कर जाते हैं। कहते हैं तभी से ये जो कार्तिक के शुक्ल पक्ष की जो द्वितीया है उसको भैया दूज, भाई दूज के नाम से मनाने लगे। इसको यम द्वितीया के नाम से भी पुकारते हैं। इसका धार्मिक महत्व भी बहुत ज़्यादा है। स्कंद पुराण के अनुसार तो इस दिन जो पूजा की जाती है उससे यमराज इतने प्रसन्न हो जाते हैं कि वो आपको आपका मनवांछित जो भी आपकी इच्छा होती है वो उसको पूरा करते हैं और मनवांछित फल प्रदान करते हैं। यमराज के वर के अनुसार जो व्यक्ति इस दिन यमुना में स्नान करके और यम का पूजन करता है, मृत्यु के पश्चात उसे यमलोक में नहीं आना पड़ता, सीधे वैकुंठ की प्राप्ति होती है। और वहीं सूर्य की पुत्री यमुना है वो समस्त कष्टों का निवारण करने वाली देवी स्वरूपा मानी गई है। इस कारण यम द्वितीया के दिन यमुना नदी में स्नान करना और यमराज की पूजा करने का विशेष महत्व माना गया है। अब मैं आपको भैया दूज की कहानी सुनाने जा रही हूँ, जो कहानी हमको पूजा करते समय कहनी है। ठीक है, हाथ में आप अपने अक्षत चावल ले लें और चावल लेने के बाद ये कहानी सुनें। क्या कहानी है, ध्यान से सुनिए। एक साहूकारनी थी, उसके सात बेटे और एक बेटी थी। बेटे की शादी हो चुकी थी, पर जब भी उसके बेटे की शादी होती तो फेरों के समय एक नाग आता और उसके बेटे को डस लेता। उसके बेटे बेटा तो वहीं खत्म हो जाता और बहू मंडप में ही विधवा हो जाती। इस तरह उसके छह बेटे मर गए। सातवें की शादी होनी अभी बाकी थी। बुढ़िया बहुत दुखी थी, साहूकारनी बहुत दुखी थी। इस तरह से अपने बेटों को मरते हुए देखकर साहूकारनी रो रो के रो रो के पागल सी हो गई थी और उसकी आंखों की रोशनी चली गई थी, वो अंधी हो गई थी। एक भाई, एक बेटा उसका अभी बाकी था। भाई दूज आई तो भाई दूज आने पर भाई ने अपनी माँ से कहा कि मैं बहन से तिलक कराने जाऊंगा। माँ ने कहा ठीक है बेटा, जाना चाहिए तुम्हें, जाओ। उधर जब बहन को ये पता चला कि उसका भाई आ रहा है तो वह खुशी से पागल हो गई और खुशी से पागल होकर पड़ोस के घर गई और पूछने लगी कि जब बहुत प्यारा भाई घर आए तो क्या बनाना चाहिए। पड़ोसन उसकी खुशी को देखकर और उसे मजाक करने लगी और कह दिया कि ऐसा कर, दूध में तो रसोई लेप ले और घी में चावल बना लेना। बहन ने कहा चलो ऐसा ही करूँगी। उधर भाई जब बहन के घर आ रहा था तो रास्ते में उसको एक सांप मिला। सांप उसे डसने को हुआ। भाई बोला, भाई सरफराज तुम मुझे क्यों डस रहे हो? सांप बोला, मैं तुम्हारा काल हूँ, इसलिए मैं तुम्हें डसने आया हूँ। भाई बोला कि चलो ठीक है, तुम मेरे काल हो, तुम मुझे डस लोगे, लेकिन मेरा बह, मेरी बहन मेरा इंतज़ार कर रही है और मुझे उससे तिलक करवाने के लिए जाना है। भाई दूज का त्यौहार है और मैं जब तिलक करा के वापस लौटूंगा तब तुम मुझे डस लेना। सांप ने कहा, भला आज तक कोई अपनी मौत के लिए लौट कर आया है जो तुम आओगे? भाई ने कहा, अगर तुम्हें यकीन नहीं है तो भाई तुम मेरे पास ये झूला है, झूले में बैठ जाओ और जब मैं अपनी बहन से तिलक करा लूँ तब तुम मुझे डस लेना। सांप ने ऐसा ही किया। भाई बहन के घर पहुंचा। अब जब भाई बहन के घर पहुंचा तो उस समय बहन चरखा कात रही थी और उसी समय उसकी जो चरखा कात रही थी तो उसका जो सूत था वो टूट गया, तो वो सूत को जोड़ने लगी। भाई दरवाजे पे खड़ा था। इतनी देर हो गई, बहन उठ नहीं रही, चरखा कात रही है। चरखा काटने में इतनी मगन हो गई, उसे भाई के आने की खुशी नहीं है, उसे मन में थोड़ा सा रंज हुआ। इंतजार करते करते वो लौट ही रहा था कि इतने में बहन का जो सूत काट रही थी वो सूत जो टूट गया था वो जुड़ गया। बहन बोली, अरे भैया कहाँ जा रहे हो? भैया बोला, तू तो मुझे देखकर उठी तक नहीं, तुझे ऐसा लगता कि तुझे मेरा आना अच्छा नहीं लगा। तब बहन ने उसे सूत टूटने वाली बात बताई कि भैया सूत टूटा हुआ था, थोड़ा असगुन सा था, मैं कैसे उठ जाती, सूत जोड़कर ही उठी हूँ। हम भाई बहन का जो प्रेम का सूत है वो तो हमेशा जुड़ा रहना चाहिए। तो भाई खुश हो गया बात को सुनकर। बहन ने भाई को बिठाया चौकी पर, उनका तिलक किया। भाई को सांप वाली बात तो याद थी। वो बोला कि बहन जल्दी से खाना दे, बड़ी भूख लगी है। पर बहन करे तो क्या करे, ना तो उसकी रसोई सूख रही थी और ना ही उसके घी में चावल पक रहे थे। वो फिर दौड़ी दौड़ी पड़ोसन के पास गई और उसने अपनी सारी व्यथा उस पड़ोसन को कह सुनाई। तब पड़ोसन हंसने लगी, बोली बावली मैंने तो मजाक किया था, पगली कहीं घी में भी चावल पके और दूध से कोई रसोई लीपता है, गोबर से तो रसोई लीप और दूध में चावल पका। भाई ने ऐसा किया, उसने बड़े प्रेम से भाई को खाना खिलाया और यमराज की कृपा से झोले में पड़ा जो जो सांप था उसको भाई पे बड़ी दया आ गई। वो डसने के लिए नहीं निकला, बल्कि वो वहाँ से निकलकर और उनके घर में एक चक्की थी, चक्की के पीछे जाकर छिप गया। इतने में बहन के बच्चे आ गए, बोले मामा मामा हमारे लिए क्या लाए हो? भाई बोला मैं तो कुछ नहीं ला पाया। बच्चों ने वो झोला ले लिया जिसमें सांप था और जैसे उसे खोला उसमें से एक हीरे का हार निकला। बहन ने कहा भैया तूने बताया नहीं, तू मेरे लिए इतना सुंदर हार लेकर आए हो। भाई बोला बहन तुझे पसंद है तो तू रख ले, मुझे हार से क्या लेना देना। अगले दिन भाई बोला अब मुझे जाना है। बहन ने उसके लिए लड्डू बना के एक डिब्बे में भरकर रख दिए कि भैया जब रास्ते में भूख लगे तो खा लेना। भाई कुछ दूर जाकर थक गया था, थक कर एक पेड़ के नीचे सो गया। उधर बहन के बच्चों को जब भूख लगी तो बच्चे खाना मांगने लगे, तो माँ ने जो बचे हुए लड्डू थे वो निकाले और माँ बच्चों को देने के के लिए निकाले। देखा तो वो नीले पड़े हुए थे।
उसके तो होश उड़ गए। वो समझ गई कि सुबह अंधेरे में उसने जो आटा पीसा है उसमें कोई सांप बिच्छू जैसा कोई जानवर फंस गया है। वो बावली सी हो गई और वो भाई के पीछे भागी। रास्ते भर लोगों से पूछती कि किसी ने मेरा भाई देखा है, किसी ने कोई राहगीर देखा है जाता हुआ जिसके पास एक पोटली है। तब एक ने बताया कि हाँ देखो आगे वो पेड़ के नीचे कोई लेटा तो है, देख ले वहीं जाके, कहीं वही तो तेरा भाई नहीं है। वह भागी भागी पेड़ के नीचे पहुंची। उसने अपने भाई को नींद से उठाया और बोला, भैया भैया वो लड्डू कहाँ है? बोले, बहन तो इतनी क्यों खबर आ रही है यार, लड्डू है वो पेड़ पे बंधे हैं। अरे वो तू मुझे लड्डू दिखा, तूने खाए तो नहीं? कि नहीं भैया मैंने नहीं खाए, तेरे लड्डू जो तो रखे, देख ले। उसने पोटली उतारी, देखे भैया ने कोई लड्डू वड्डू नहीं खाए थे। भाई बोला, ये तेरे लड्डू पकड़। बहन ने चैन की सांस ली। चलते चलते दौड़ती दौड़ती आई थी वो बहन, उसको प्यास लगी। वो भाई को कहती है कि भाई मुझे पानी पीना है। भाई बोला, आ, अब मैं तेरे लिए इस जंगल में कहाँ से पानी लेके आऊँ बावली, तू भी अपने घर छोड़कर यहाँ आ गई है, मैं अकेला ही काफ़ी था इस जंगल के दुख सहने के लिए, और तू अब मेरे साथ और आ गई है। देख चारों तरफ देख, कहीं चील उड़ रही हो, वहाँ शायद तुझे कोई पानी मिल जाए। तो बहन ने चारों तरफ आसमान में देखा, उसे दूर कहीं एक चील उड़ती हुई दिखी और वो वहाँ जा पहुँची। देखा तो वहाँ पर जमुना नदी बह रही थी। उसने पानी पिया और पानी पीकर जब वो लौट रही थी तो उसने क्या देखा कि रास्ते में एक बुढ़िया बैठी है। वास्तव में वो बुढ़िया जमुना जो नदी है ना उसका प्रतिरूप थी, उसका वो रूप बदलकर बुढ़िया के रूप में वहाँ बैठी हुई थी। और वहाँ पर छह शिलाएं, पत्थर के की शिलाएं थी, वो मिट्टी में गड़ी हुई थी और एक शिला मिट्टी के ऊपर पड़ी हुई थी। तो जो बहन वहाँ से आ रही थी उसको कुछ जिज्ञासा हुई। उसने उस बुढ़िया से पूछा कि ये क्या है? तब बुढ़िया ने कहा कि ये एक साहूकारनी है, उसके सात बेटे थे, छह बेटे तो शादी के मंडप में ही मर चुके हैं, तो ये उन्हीं के नाम की शिलाएं हैं जो ज़मीन में गड़ी हुई हैं, और अभी सातवें की शादी होनी बाकी है। जब उसकी शादी होगी तो वह भी मंडप में ही मर जाएगा और तब ये सातवीं शिला भी इसमें गड़ जाएगी। सुनकर बहन समझ गई कि ये शिलाएं किसी और की नहीं हैं बल्कि उसके भाइयों के नाम की हैं जो पहले छह मर चुके हैं। उसने उस बुढ़िया से अपने सातवें भाई को बचाने का उपाय पूछा। उसका अनुनय विनय करने लगी। वो तो यमुना नदी थी और यमुना नदी उन दोनों भाई बहनों पे बहुत प्रसन्न थी, क्योंकि उसने भाई दूज के दिन अपने भाई का तिलक किया था। भाई अपने बहन के यहाँ गया था तिलक कराने के लिए और यमराज का वरदान था कि जो इस दिन अपने भाई को तिलक करेगी उसके भाई की उम्र लंबी होगी।
तो बुढ़िया ने उसने बतला दिया कि जब तेरे इस भाई की शादी हो ना तो तू सारे काम भाई की जगह अपने करवाना और भाई को कोसती रहना, उसे भला बुरा कहना ना, वो वहाँ से दूर चला जाएगा और काल जब उसे खाने आएगा तो वो मिलेगा नहीं, काल तुझे खाएगा नहीं, और इस तरीके से तेरे भाई की जान बच जाएगी। सब जानकर वो वहाँ से बाल खुले करके और पागलों का स्वरूप बनाकर आई। अब वो अपने घर नहीं गई है, भाई के साथ साथ जा रही है क्योंकि उसे अपने भाई की जान बचानी है। और भाई को गालियाँ दे, दे, दे रही थी, भाई को भला बुरा कह रही थी। भाई को लगा कि मेरी बहन नदी पर पानी पीने गई थी और कुछ इसके ऊपर बला वला लग गई है तो पागल सी हो गई है, उसके पीछे पीछे बहन आ रही थी, कोई बात नहीं। तो दोनों भाई बहन ऐसे ही लड़ते लड़ाते और अपने घर पहुँचे। भाई चौंक तो गई था कि इसका व्यवहार ऐसा इतना ख़राब क्यों हो गया और क्यों ये मुझे मतलब जली कटी सुना रही है, लेकिन उनको कुछ ज़्यादा समझ में आया नहीं। वो अपने माँ के पास पहुँचे, दोनों जने वहाँ पहुँचे थे कि भाई के लिए सगाइयाँ संबंध आने लगे, उसकी शादी तय हो गई। और जब भाई भाई की शादी तय हो गई तो उस भाई की शादी के शगुन होने लगे। तो जो भी काम हो वो बहन भाई का ना करने दे, बीच में आके बैठ जाए कि मेरा करो, मतलब कुछ भी काम हो, तेल चढ़े, हल्दी लगे, कुछ भी हो, सब कुछ काम क्या कि मेरा करो। सबसे पहले सब क्या बड़ी बावली हो गई है ये बहन, मतलब कोई बात नहीं, पागल हो गई है, इसका दिमाग सही नहीं है, जो ये कह रही है वैसे कर दो, कोई विघ्न ना पड़े, शुभ काम में शुभ काम होना लगे। अब जब भाई को सहरा बनाने लगे तो भी वो बहन बोली, इसको क्यों सहरा बांधेगा, सहरा तो मैं पहनूंगी, ये तो जलेगा, ये तो मरेगा, ये तो कुटेगा, ऐसा करके गाली बकने लगी। सब लोगों ने सोचा कि बहन बावली हो गई है, परेशान होकर उन्होंने सहरा बहन को ही दे दिया। बहन ने उस सहरे को पहना और देखा कलंगी की जगह एक सांप का बच्चा था। सब उस सांप के बच्चे को देख के हैरान रह गए। बहन ने उसे निकाला और उसे एक टोकरी में बंद कर दिया। अब जब भाई घोड़ी चढ़ने लगा तो बहन फिर आकर बोली, ये घोड़ी पर क्यों चढ़ेगा, घोड़ी पर तो मैं चढ़ूंगी, ये तो जलेगा, मरेगा, कुटेगा। सब लोग बहुत परेशान, सबने उसे घोड़ी पर भी चढ़ने दिया। घोड़ी बिगड़ गई, जैसे वो घोड़ी पर बैठी तो घोड़ी एकदम बिगड़ गई और उसने दो लत्ती मारी और बहन को नीचे गिरा दिया। सबको लगा अरे अभी यदि दूल्हा बैठा होता तो वो गिर जाता। अब तो सबको विश्वास हो गया कि बावली कोई जादू टोना सीख कर आई है जो बार बार अपने भाई की जान बचा रही है। अब जब बारात चलने लगी और बारात जब दरवाजे से निकलने लगी तो फिर वो बहन आकर बोली, ये क्यों दरवाजे से निकलेगा, ये तो पीछे के दरवाजे से आएगा, दरवाजे से तो मैं निकलूंगी। और जब वे दरवाजे के नीचे जा रही थी तो दरवाज़ा अचानक गिरने लगा। बहन ने एक ईंट उठाकर अपनी चुनरी के ऊपर रख ली, दरवाज़ा वहीं की वहीं टिक गया, रुक गया। सब लोगों को बड़ा अचंभा हुआ। ऐसे करते करते फेरों का समय आ गया और वो जैसे ही फेरों पे बैठा और दुल्हन आई तो उसने दुल्हन के दुल्हन के कान में कुछ कहा। बहन ने दुल्हन के कान में कुछ कहा, किसी को मालूम नहीं था क्या कहा, पर उसने कुछ कहा और दुल्हन ने हुंकारे में गर्दन हिला दी। फेरों के समय जब फेरे हो रहे थे तो एक नाग आया, लेकिन दुल्हन बड़ी तैयार बैठी थी क्योंकि बहन उसको पहले से कुछ समझा चुकी थी। और जैसे ही नाग आया और वो दूल्हे को डसने के लिए तैयार हुआ तो दुल्हन ने फटाफट उसको एक लोटे के अंदर भर के और उसको प्लेट से बंद कर दिया। और जब नाग को उसमें बंद कर दिया तो हम जानते ही नाग नागिन का प्रेम, तो वो नागिन लहराती लहराती आई और दुल्हन से बोली, तू मैं तूने मेरे पति को लोटे में बंद कर दिया, निकाल इसको, मेरे पति को छोड़। दुल्हन बोली, तेरे पति को तो मैं छोड़ दूंगी, अब तूने जाना पति से दूर रहने का दुख क्या होता है, मैं तेरे पति को छोड़ दूंगी, पहले तू मेरा पति छोड़। नागिन ने कहा ठीक है, मैं तेरा मैं तेरा पति छोड़ती हूँ। छोड़ा मैंने। दुल्हन बोली ऐसे नहीं, पहले तीन बार बोल, वचन भर। तो नागिन ने कहा ठीक है, मैंने तेरा पति छोड़ा, और तीन बार उसने बोल भी दिया। लेकिन दुल्हन फिर बोली कि मैं अकेले पति को लेके क्या करूँगी, मेरे पति के साथ कोई हंसने बोलने वाले देवर जेठ भी तो होने चाहिए, तो उन्हें भी छोड़, तूने वो भी रख रखे हैं, मेरे छः छः जेठ रख रखे हैं। नागिन ने उन जेठों के प्राण भी दे दिए। इस तरह करके एक एक करके दुल्हन ने अपने छह जो जेठ थे वो भी जीवित करा लिए। उधर रो रो के बुढ़िया का बुरा हाल था, है ना, क्योंकि उसको तो जो अनुभव था कि छह बेटे उसके मंडप के नीचे ख़त्म हो गए थे, तो उसको बड़ी आशंका हो रही थी कि अभी तक बारात लौट के नहीं आई है, कहीं पता नहीं अब की बार भी ऐसी ही कोई अशुभ समाचार मुझे सुनने को मिलेगा, कैसे मैं अपने बेटे को देख पाऊँगी कि नहीं देख पाऊँगी। तो वो रो रो के उसका बुरा हाल था कि अब तो मेरा सातवां बेटा पता नहीं रह पाएगा नहीं रह पाएगा। इतने में बारात लौटी, गांव वाले थे ना, उन्होंने उसे बताया कि उसके सात बेटे और बहुएं आ रही हैं। बुढ़िया तो सुनकर अचंभित हो गई कि मैं तो एक बेटे के लिए भी मतलब डर रही थी अपने मन में, ये क्या कह रहे हैं कि सात बेटे और सात बहुएं आ रही हैं। उसे विश्वास नहीं हुआ। उसने कहा अगर ये सच है, तुम्हारी बात सच है, तो मेरी आंखों की रोशनी अभी के अभी आ जाएगी और मेरे सीने से दूध की धार बहने लगेगी। गजब देखिए, ऐसा ही हुआ, उसकी आंखों की रोशनी आ गई और उसके स्तनों से दूध बहने लगा। अपने सारे बहू बेटों को देखकर वो बहुत ही खुश हुई और बोली ये सब तो मेरी जो बावली बेटी है ना, उसी का किया धरा है, उसी ने ये सब कुछ गजब किया है। कहाँ है मेरी बेटी? सब उस बहन को ढूंढने लगे। देखा तो वो भूसे की कोठरी में सो रही थी। जब उसे पता चला कि उसके सारे भाई सही सलामत आ गए हैं और सारी भाभियाँ भी उसके सही सलामत सामने आ गई हैं, तो बस फिर उसने सबसे विदा ली और अपने घर की ओर चली, क्योंकि उसका तो अंतिम उद्देश्य ये था कि मैं अपने भाई और भाभियों को सही सलामत रखूं। और जब वो बहन उस घर से जाने लगी तो क्या देखते हैं कि पीछे पीछे घर की सारी लक्ष्मी भी जा रही है। माँ बोली बेटी एक बार पीछे मुड़ के तो देख, देख तो सही, सारी लक्ष्मी तेरे पीछे आ रही है, और सारी लक्ष्मी यदि तेरे साथ ही चली जाएगी तो तेरे भाई भाभी क्या खाएंगे।
तो बहन ने पीछे मुड़कर देखा और कहा कि जो माँ ने अपने हाथों से दिया, भाभी ने जो प्रेम पूर्वक मुझे आदर सम्मान स्वरूप जो उपहार और भेंट किए, वो सब तो मेरे साथ चले और बाकी का सब मेरे भाई भाभी के पास रहे। तो ऐसे ही हुआ, वो अपने घर राजी खुशी आ गई और उसके भाई भाभियों के घर में भी खूब धन संपत्ति और समृद्धि हुई। इस तरह एक बहन ने अपनी समर्पण, अपनी भावना, अपने प्रेम भाव से और यम की और, और यमुना की पूजा करके अपने भाई की रक्षा की। हे ईश्वर, जैसे तूने उस बहन के भाइयों की रक्षा की, सब बहनों के भाइयों की ऐसे ही रक्षा करना। इस कहानी के बाद हमेशा ध्यान रखें, पूजा में जब भी अपन कोई कहानी कहते हैं तो गणेश जी की कहानी जरूर कहते हैं। तो इसके बाद आप एक गणेश जी की भी कहानी कह लेना, इस तरीके से आपकी भैया दूज की पूजा पूरी हो जाएगी। आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, आप खुश रहें और आपके भाई की उम्र बहुत लंबी हो। आप दोनों जो भी बहन भाई हैं उन सब में बहुत प्रेम रहे और सदा खुश रहें आप। Thank you, thank you so much.